शुरुआत में हम एलियट नाम के एकादमी को देखते हैं जो कि मर हुए लोगों को उनके फ्यूनरल के लिए तैयार करने का काम करता है ताकि वे लोग अपने फ्यूनरल पर बिल्कुल तैयार और जिन्ता जैसे दिखाए दे जिसके बाद में एलियट उसका फोटो लेता है और ये सीन यही पर एंड हो जाता है और नेक्स्ट सीन में हम एना और उसके बॉइफ्रेंड पॉल को बेड में देखते हैं जहाँ पर पॉल तो एंजोई कर रहा था लेकिन एना थोड़ी सीरियस थी पॉल एना से उसकी परेशानी जानने की कोशिश करता है लेकिन वो से ठ थोड़ा अजीब बच्चा था और हम देखते हैं कि एना अपने स्कूल में कुछ अजीब बच्चा था और हम देखते हैं कि एना अपने स्कूल में कुछ अजीब बच्चा था और हम देखते हैं कि एना अपने स्कूल में कुछ अजीब बच्चा था और हम देखते हैं कि और उसे यहां भी कुछ अजीब फिल होता है जैसे उसने अपने प्यानो टीचर की लाश को सांस लेता हुए देखा है एना अजीब गरीब हरकत कर रहे थी जिसे एलेट भाप लेता है अब शाम को पॉल ने एना को डिनर पर बुलाए हुआ था और वो वहाँ पर उसे इंगे इस बारिश में अपने गाड़ी को लेकर चल देती है बाहर का मौसम बहुत ज्यादा खराब हो रहा था और एना चलती गाड़ी में अपना फोन निकालकर नंबर डायल करती है और इतने में एक ब्लेकाउट के साथ में यसी नहीं पर कट हो जाता है अब नेक्स्ट सीन में ह एक बहुत खुबसरत लाज ड्रेस पेनी हुई थी एना के सिर पर एक गहरा घाव था और अचानक एना की आँके खुलती है वो एलिएट से पूछती है कि वो कहां पर है और एलिएट उससे कहता है कि वो 8 घंटे पहले कार एक्सिडेंट में मर चुकी है और ये बस उसकी ब और वो तब तक उसकी आत्मा उसकी बाड़ी में रहेगी और उसकी बाड़ी दफनाने के बाद में वो भी चली जाएगी एलिएट को गिफ्ट के रूप में एक शक्ति मिली है जिसमें वो जिन्दगी और मोत के बेच फसी आत्मा उसे बाते कर सकता है और वो उन्हें दफन पर्पर पॉल करता है जो कि अब हाली में मर गया는 जिसके बार मिपाल एना के घर पोछता है जाब पर उसे हैना की मांसे पता चलता है कि एना की कार एकसिडेंट में मोट हो गई है जिससे सुनने के बार में पॉल अपने आपको संभाल नहीं पाता लेकिन एना की मॉम बिल्कुल नॉर्मल थी जैसे कि कुछ हुआ ही नहीं हो यहाँ पर हम देखते हैं कि एलियट एना की बॉड़ी को फ्यूनरल के लिए प्रिपेर कर रहा है और वो एना की घा जाते हैं और उनके बाद उनका परिवार परेशान होता है और वो जाते जाते यह भी कहते हुए जाती है कि एना के बाल फिर से ब्लेक कर दें क्योंकि लाल बालों में एना बिल्कुल भी नहीं ठीक लगती जिसके बाद में एलियट उपर अपने आफिस में होता है और वहा आवाज लगाती है लेकिन उसकी आवाज उस तक नहीं पूछती फिर पॉल के जाने के बाद में एना एलियट से पूछती है कि उसने पॉल को उसके पास क्यों नहीं आने दिया जिस पर वो कहता है कि उसकी आत्मा जल्दी उसका शरी छोड़ देगी लेकिन अगर वो अपने चाने वाले से अटेच रही तो वो वहीं पर फसकर रहे जाएगी एना को ये लग रहा था कि वो मरी नहीं है और एलियट ने उसे ड्रग दिये हैं जिससे कि उससे कुछ भी मेसूस नहीं हो रहा है और यहाँ पर पॉल अपने फ्रेंड टॉम से मिलने पूलिस स्टेशन जा करती है और वहाँ पर दूसी ल आश्ट को देखकर घबरा जाती है फिर वो इन्टजार करती है एलियट के आने का तकी वो उसरे वंपर हम्ला कर सके लेकिन एलियट एना के संबorta बच जाता है और एना को कन्वेंस करता है कि वो मरचुकी है लेकिन एना ये मानने को किसे देख सकती थी और वो उठकर सभी सामन को यहां वहां फेक देती है फिर यह सीन यही पर कट होता है और नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि पॉल को एक बड़ा अजीब सपना आता है जिसमें एना अपनी बोडी से अपना दिल निकाले हुई है और यह देखकर पॉल एलियट के आफिस में जाकर वहां के टेलीफ़न से पॉल का फोन करके उसे बताती है कि वह जिन्दा है लेकिन पॉल को यह लग रहा था कि कोई एना बनकर उसके साथ में मजा कर रहा है और वो फौन को वहीं पर कट कर देता है एना बहुत नाराज होती है और इतने में एलि एना के सासों से आएने पर भाब जम जाती है जिसे एलियट चोरी चूपर साफ कर देता है और जैक जो की पाथी से निकल रहा था वो नीचे से खड़ा-खड़ा खिलकी में से एना को देख लेता है एना अभी एकसेप्ट कर लेती है कि वो मर चुकी है और वो अब एलियट का साथ दे रही थी एलियट एना के भाई की रेड डाई को निकाल कर उसे फिर से ब्लेक डाई करता है जिसके बाद में एना सपने में पॉल को देखती है लेकिन वहाँ पर असल में एलियट था और वो एक पुलिस ऑफिसर के भाई की बाड़ी को रेड़ी कर रहा था उसके फ जिस पर एलियट उसे जूट के देता है कि पॉल भी उसकी मौत पर नहीं रोया जिससे सुनने के बाद में एना बहुत ज़्यादा दुखी होती है और फिर एलियट उसे ड्रग इंजेक्ट कर देता है अब पॉल एना के स्कूल से एना की चीज़े लेना गया था जहां पर उससे जेक बताता है कि उसने एना को फिनरल होम में लाल ड्रेस में खड़ावा देखा है लेकिन पॉल को ये सारी बाते बखवास लगती है और पॉल जेक को वहीं पर थपड़ मार देता है जिसका उसे बाद में अफसोस भी होता है इधर फिनरल होम में हम देखते हैं कि ए बारबर फिंडरल में जाया करता है क्योंकि been भी मरे हुए लोगों से बाते कर सकता है और अलियाट को एस बात पता लग गई थी और जेक को कहता है कि वो कन नोटिस करता है और उसे याद आता है कि ये एक्सि देंट वाले दिन एना ने अपने ड्रेस के अंदर रेड्र द्र ज SAR पर अलियाट जैक की बातों को जूटला दिता है और कहता है कि जेक एक चोटा से बच्चा है जो कुछ भी के देता है लेकिन पॉल उसकी बातों को नहीं मान रहा था और फिर एलियट उसे पुलिस की दमकी देखर महासर बगा दिता है, फिर पॉल पॉलिस स्टेशन में कॉम से मिलता है और कहता है कि शायद एना जिन्दा है उससे कोई ड्रग दिया गया होगा, और फिर वहाँ पर एक दूसरा पॉलिस ओफिसर ये कहता है कि एसा हो सकता है, क्योंकि हाइड्रोनियम ब्रोमाइन से किसी की भी यह था और एना उसे कहती है कि वो बस खुश रेना चाहती थी लेकिन प्यार नहीं करना चाहती थी क्योंकि प्यार बस दुख देता है एना पॉल से प्यार करती थी लेकिन कभी उसे कह नहीं पाई और एना को एक अजी विजन आता है जिसर देखने के बाद में एना सोचती है कि इतनी दुख की जिन्दगी जीने से अच्छा है कि वो मर गई और अब एना के फिंडल की पूरी त्यारिया हो गई थी और हम देखते हैं कि एलियट उसे वही ड्रग देता है जो कि उस पुलिस ओफिसर ने पॉल को बताया था एना एलियट से कहती है कि वो आकरी बार खुद को आईने में देखना चाती है और आईने में फिर से उसके सांसों की भाब जम जाती है जिससे कि एना समझ चुकी थी कि वो मरी नहीं है बलकि जिन्दा है और एलियट उसे अभी तक जुड बोल रहा था एना कुछ कर पाती इतने में बहुत ज़्यादा देर हो गई थी एलियट उसे ड्रक का इंजेक्शन दे देता है और फिर वहाँ पर सभी लोग एना को अंतिम विदाई देने के लिए पोशते हैं और वहाँ पर पॉल उसे इंगेजमेंट ड्रिंग पहनाता है जिसके बाद में एलियट एना की फोटो भी दिवार पर सबके साथ में लगा देता है और फिर एना को दफनाया जाता है लेकिन एना जिन्दा थी और एना अपने कॉफिन के अंदर से ही चिला रही थी फिर रात के समय पॉल बहुत ज़्यादा शराप पी रहा था और वो एलियट से कहता है कि वो जानता है कि एना जिन्दा है जिस पर एलियट पॉल को जवाब देता है कि हो सकता है कि एना अभी भी जिन्दा हो और अपना कीमते समय बरबाद न करे और वो से जाकर बचा ले जिसके बाद में पॉल भी बिना समय बरबात करे एना के पास में कबरिस्तान के लिए निकलता है लेकिन वो बहुत ज़्यादा ही ड्रंक था और एक फ्लेश के साथ में ये सीन भी यहीं पर कट हो जाता है और इधर भी एना अन्दर से अपनी कबर को खोद रही थी लेकिन एना की तरह पॉल को भी विश्वास नहीं हो रहा था कि वो मर चुका है और फिर एलियट एक बड़ी सी रोड को पॉल के सीने में गुसा कर उसकी ये आवाज भी बंद कर देता है और ये मूवी इसी के साथ नहीं पर एंड हो जाती है दोस्तों ये मूवी एक साइकोलोजिकल होरर मूवी है जिसमें एलियट नाम का एक आदमी ये दावा करता है कि वो मरे हुए लोगों की आत्मा से उन्हें दफना जाने तक बाते कर सकता है और एक दिन एना भी एक्सिडेंट के बाद उसके पास आती है जोकि ये विश्वास नहीं करती कि वो मर चुकी है और एलियट उसे हमेशा कैन्विंस करता है कि वो मर गई है और बस उसकी बाडी में उसकी सोल बची हुई है जोकि उससे दफना जाने के बार में चली जाएगी लेकिन एना अपनी साथ से महसूस कर लेती है और उसे पता लग जाता है कि वो जिन्दा है और एलियट उसे अभी तक बेवकुक बना रहा था अब सवाल ये उठता है कि एना के साथ में इससा कौन करेगा तो जैसा मूवी में बताया गया है कि एना की मौम को नहीं पसंद था कि एना पॉल के साथ में रहे इसलिए उसी नहीं शायद ये शड़ेंत रचा होगा एलियेट एना की बोड़ी को परेलर्ज रखता था लेकिन एलियेट को भी इसका पच्टावा ज़रूर होता होगा और वो इसलिए पॉल को उसे बचाने जाने को कहता है लेकिन पॉल बहुत ज़्यादा ड्रंक खलत में जाता ही उसे बचाने के लिए और वो एना को बचाने से पहले खुदी एक्सिडेंट में मर जाता है I hope दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रू पसंद आया हुगा वीडियो ज़रा भी अच्छा लगा हो तो लाइक करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रू से कर लेना क्योंकि और भी कई सारे वीडियो जल्दी आने वाले हैं